नमस्कार दोस्तों, Civil Engineering Support के एक बहुत ही महत्वपूर्ण वीडियो में आपका स्वागत है। मैं हूं आपका दोस्त इंजीनियर अभिषेक सिंह। दोस्तों, फ्रेम्ड स्ट्रक्चर घर में कॉलम और बीम में आप गलती नहीं कर सकते हैं। अब दोस्तों, जिस साइड पे अभी आया हूं, आप देख सकते हैं यहाँ पे starter ढाला जा रहा है और starter लगाने में मिस्त्री कौन सा गलती कर सकते हैं, आज मैं आपको इस वीडियो में बताने वाला हूँ। आप देख सकते हैं दोस्तों, starter को कहाँ रखा गया है, तो बिल्कुल दोस्तों कॉलम के फेस पे। अब दोस्तों आप एक चीज़ बताना कि जब इस शटरिंग को हटाया जाएगा, मतलब कि इस पटरा को हटाया जाएगा, तो एक इंच का जो गैप है वो तो दोस्तों कॉलम में रह जाएगा, क्योंकि इतना जो मोटाई है वो तो कॉलम से हटने वाला है। तो इस तरीके से दोस्तों हर एक जगह आपको बहुत ही चौकन्ने रहना पड़ता है दोस्तों, ताकि आपका काम गलत ना हो। हाँ, कॉलम के ऊपर में गिट्टी डाल करके starter के ऊपर बहुत सही किया गया है, ताकि ऊपर से जो casting हो उसमें अच्छी पकड़ बने। इधर देख सकते हैं दोस्तों, प्लास्टरिंग हो गया है, हाफ इंच का प्लास्टर था दोस्तों, फिर भी आप अगर देखेंगे तो दोनों साइड से आपको जो है वो पटरा बिल्कुल आउट देखने को मिल रहा है। अब बात कर लेते हैं दोस्तों, ये देखिए कि यहाँ पे आखिरकार कैसा काम होना चाहिए था। आप देख सकते हैं बिल्कुल दोस्तों जो कॉलम का फेस है और जो आपका starter का फेस है एक लाइन में होना चाहिए, ना कि शटरिंग उस लाइन में होना चाहिए। ठीक है, आपको ये ध्यान देना है कि आप जब शटरिंग हटा लीजिएगा तब हमारा casting किस तरीके से होगा, इस चीज़ पे आपका ज़्यादा फोकस होना चाहिए, तब आपका starter सही होगा और आपका कॉलम सही से ढला पाएगा। दोस्तों उम्मीद करता हूं कि आप इस वीडियो का ज़्यादा से ज़्यादा फ़ायदा उठाएंगे। फ़ायदा किस तरह से उठाएंगे, ताकि आपके अपने घर में इस तरीके की गलती ना हो, चूँकि आपका अगर गलती होगा या तो आपका स्ट्रक्चर कमज़ोर होगा और नहीं तो दोस्तों क्या होगा कि आपको मटेरियल में उस चीज़ की भरपाई करनी होगी। ठीक है, तो दोनों चीज़ का आप ध्यान रखेंगे। फिर मिलते हैं एक बहुत इंटरेस्टिंग वीडियो के साथ। इजाज़त दीजिए, नमस्कार, धन्यवाद।